नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा छह की संस्कृत से पाठ पाँच का ABHYAS KARYA करेंगे। प्रश्न नंबर एक है, एतानि कथनानि शुद्धानि अशुद्धानि वा इति वदन्तु लिखन्तु च। इन कथनों को शुद्ध या अशुद्ध बताइए और लिखिए। पाठ के अनुसार जो कथन सही हैं उनके सामने लिखेंगे शुद्धम और जो कथन गलत हैं उनके सामने लिखेंगे अशुद्धम। पहला वाक्य है, शार्क मत्स्यः दिव्यति, अर्थात शार्क मछली चमकती है। इसका उत्तर है अशुद्धम। दूसरा है, स्वर्णिमः मत्स्यः जले भूमौ च उभयत्र वसति। सुनहरी मछली जल और भूमि में दोनों जगह रहती है। यह है अशुद्धम। तीसरा है, जले बहवः विचित्राः जन्तवः वसन्ति। जल में बहुत से कई प्रकार के जानवर रहते हैं। यहाँ पर आएगा शुद्धम। चौथा है, मंडूकः टर टर इति ध्वनिं करोति। मेंढक टर टर की आवाज करता है। ये है शुद्धम। पांचवा वाक्य है, शार्कः बलवान मत्स्यः भवति। शार्क बलवान मछली होती है। यहाँ पर आएगा शुद्धम। छठा है, छात्राः समुद्रतटं गच्छन्ति। छात्र समुद्र के किनारे जाते हैं। यहाँ पर आएगा शुद्धम। प्रश्न नंबर दो है, मंजूषायां प्रदत्त पदैः रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। मंजूषा में दिए गए पदों के द्वारा रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। पहला वाक्य है, एते जंतवः मिलित्वा, यहाँ आएगा समुद्रे वसन्ति। ये जानवर मिलकर समुद्र में रहते हैं। दूसरा वाक्य है, तत्र एकः मत्स्यः दिव्यति। वहां एक मछली चमकती है। तीसरा वाक्य है, अयम शार्कः, यहाँ आएगा मानवान अपि खादति। यह शार्क मनुष्यों को भी खाती है। चौथा वाक्य है, यहाँ पर आएगा मंडूकः तु जले भूमौ च उभयत्र वसति। मेंढक तो जल और भूमि में दोनों जगह रहता है। पांचवा वाक्य है, स्वर्णिमः मत्स्यः, यहाँ आएगा स्वर्ण सदृशः भवति। सुनहरी मछली सोने के जैसी होती है। प्रश्न नंबर तीन है, उचित पर्याय पदम चित्वा लिखन्तु। यहाँ पर आपको मंजूषा दी गई है, जिसमें से छांटकर इन दिए गए शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। पहला शब्द है जंतुः। जंतुः का पर्यायवाची जीवः, समुद्रः सागरः, मत्स्यः मीनः, मानवः मनुष्यः, हर्षितः प्रसन्नः। प्रश्न नंबर चार है, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि एक पदेन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर एक पद में बताइए और लिखिए। यहाँ पर आपको कुछ प्रश्न दिए गए हैं और यहाँ पर उत्तर के लिए दो दो ऑप्शन दिए गए हैं। इन्हीं ऑप्शन में से छांटकर सही उत्तर आपको लिखना है।
पहला प्रश्न है, मानवान कः खादति? मनुष्यों को कौन खाता है? ऑप्शन है शार्क मत्स्यः या मंडूकः तो सही उत्तर है शार्क मत्स्यः। दूसरा प्रश्न है, हर्षितः छात्राः कुत्र गच्छन्ति? प्रसन्न छात्र कहाँ जाते हैं? ऑप्शन है जंतुशालाम, समुद्रतटम। सही उत्तर है समुद्रतटम। प्रश्न तीन है, कः जले भूमौ च उभयत्र वसति? कौन जल और भूमि में दोनों जगह रहता है? ऑप्शन है कच्छपः, मत्स्यः। सही उत्तर है कच्छपः। प्रश्न चार है, विशालकाय मत्स्यस्य किम नाम अस्ति? बड़े शरीर वाली मछली का क्या नाम है? ऑप्शन है शार्कः, स्वर्णिमः। सही उत्तर है शार्कः। प्रश्न पांच है, समुद्रस्य जन्तवः कथं वसन्ति? समुद्र के जानवर कैसे रहते हैं? ऑप्शन है मिलित्वा, भ्रमित्वा। तो सही उत्तर है मिलित्वा। प्रश्न पांच है, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्ण वाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर पूरे वाक्य में बताइए और लिखिए। प्रश्न एक है, जले कीदृशाः जन्तवः सन्ति? जल में कैसे जानवर हैं? उत्तर है, जले बहवः विचित्राः जन्तवः सन्ति। जल में बहुत से कई प्रकार के जानवर हैं। प्रश्न दो है, समुद्रस्य जले कः दिव्यति? समुद्र के जल में कौन चमकता है? उत्तर है, समुद्रस्य जले स्वर्णिमः मत्स्यः दिव्यति, अर्थात समुद्र के जल में सुनहरी मछली चमकती है। प्रश्न तीन है, शार्क इति मत्स्यः किम किम खादति? शार्क यह मछली क्या क्या खाती है? उत्तर है, शार्क इति मत्स्यः लघु मत्स्यान् मानवान् च अपि खादति। शार्क मछली छोटी मछलियों को और मनुष्यों को भी खाती है। प्रश्न चार है, जले मिलित्वा के वसन्ति? जल में मिलकर कौन रहते हैं? उत्तर है, जले बहवः जन्तवः मिलित्वा वसन्ति। जल में बहुत से जानवर मिलकर रहते हैं। पांचवा प्रश्न है, मंडूकः कुत्र वसति? मेंढक कहाँ रहता है? उत्तर है, मंडूकः जले भूमौ च उभयत्र वसति। मेंढक जल और भूमि में दोनों जगह रहता है। प्रश्न छह है, स्थूल पदानां स्थानेषु कोष्ठकात् उचितं प्रश्नवाचक पदं चित्वा प्रश्नवाक्यानि वदन्तु लिखन्तु च। स्थूल पदों के स्थान पर कोष्ठक से उचित प्रश्नवाचक पद छांटकर प्रश्नवाचक वाक्य बताइए और लिखिए। यहाँ पर वाक्य दिए गए हैं और साथ ही ब्रैकेट के अंदर कुछ प्रश्नवाचक पद दिए गए हैं। यहीं से आपको एक पद का प्रयोग करके इस दिए गए वाक्य के लिए प्रश्न बनाना है।
स्थूल पद हैं आपके ये काले मोटे अक्षरों में छपे हुए शब्द। पहला वाक्य है, छात्राः समुद्रतटं गच्छन्ति। छात्र समुद्र के किनारे जाते हैं। प्रश्न बनना चाहिए, छात्र कहाँ जाते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं आपको कदा, कुत्र और कस्मिन। तो यहाँ पर हम प्रयोग करेंगे कुत्र शब्द का। तो प्रश्न बनेगा, छात्राः कुत्र गच्छन्ति और अंत में लगाएँगे प्रश्नवाचक चिन्ह। दूसरा वाक्य है, अयम मंडूकः अस्ति, यह मेंढक है। यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं कह, का और किम। प्रश्न बनना चाहिए, यह क्या है? तो हम यहाँ प्रयोग करेंगे कह का, अयम कह अस्ति और प्रश्नवाचक चिन्ह। तीसरा वाक्य है, एकः मत्स्य जलस्य ऊपरी आगच्छति, एक मछली जल के ऊपर आती है। यहाँ ऑप्शन दिए हैं केन, कस्य और कस्मात्। तो यहाँ पर प्रश्न बनना चाहिए, एक मछली किसके ऊपर आती है? तो यहाँ हम प्रयोग करेंगे कस्य पद का। एकः मत्स्यः कस्य ऊपरी आगच्छति और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। चौथा वाक्य है, शार्कः लघु मत्स्यान खादति, शार्क छोटी मछलियों को खाती है। यहाँ ऑप्शन दिए हैं किम, कानी और कान। यहाँ पर प्रश्न बनना चाहिए, शार्क मछली किन्हें खाती है? तो यहाँ हम प्रयोग करेंगे कान पद का, शार्कः कान खादति और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। पांचवा वाक्य है, समुद्रे बहवः जंतवः वसन्ति, समुद्र में बहुत से जानवर रहते हैं। ऑप्शन है कहा, के और कानी। प्रश्न बनेगा, समुद्र में बहुत से कौन रहते हैं? तो हम प्रयोग करेंगे के पद का, समुद्रे बहवः के वसंती और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। तो बच्चों, ये था आपके पार्ट पाँच का ABHYAS KARYA। उम्मीद है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए सबका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।